आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले मुख्य समाचार। देश में जल संरक्षण के प्रति जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से जल शक्ति अभियान आज से शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, डिजिटल इंडिया से भ्रष्टाचार कम हुआ। आज से कई नियम बदले। प्रदेश में अचल संपत्ति के बाज़ार मूल्य में 20 प्रतिशत कमी का फैसला भी लागू। मुख्यमंत्री जन कल्याण नया सवेरा योजना के पात्र श्रमिकों के सत्यापन का अभियान सभी जिलों में शुरू। और मौसम विभाग ने इंदौर, धार, खंडवा, खरगोन सहित कई जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई। अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार ने देश में जल संरक्षण के लाभ और जल संसाधनों के गिरते स्तर के बारे में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से जल शक्ति अभियान शुरू किया है। आज नई दिल्ली में इसकी शुरुआत करते हुए जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि जल संरक्षण अब राष्ट्रीय प्राथमिकता है। श्री शेखावत ने कहा कि सभी लोगों को जल की किल्लत के खतरे से देश को बचाने के लिए प्रयास करना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारत में प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता घटी है तथा भारत जलवायु परिवर्तन से अधिक प्रभावित होने वाले देशों में शामिल है। जल शक्ति अभियान दो चरणों में शुरू किया गया है। पहले चरण की अवधि पहली जुलाई से पंद्रह सितंबर है और यह सभी राज्यों के लिए है। दूसरा चरण पहली अक्टूबर से तीस नवंबर तक है, जो उन राज्यों के लिए है जहाँ से मानसून वापस होता है। जल शक्ति अभियान को देश में जल की कमी वाले दो सौ छप्पन जिलों और एक हज़ार पाँच सौ बावन प्रखंडों में लागू किया जा रहा है। इस अभियान के पाँच मुख्य अंग हैं, जिनमें जल संरक्षण और वर्षा जल संचय, परंपरागत तथा अन्य जल स्रोतों के पुनरुद्धार तथा जल के फिर से उपयोग, बोरवेल रिचार्ज ढांचे का निर्माण, जल आच्छादन और बड़े पैमाने पर वन रोपण शामिल है। इस कार्यक्रम को समयबद्ध तरीके से लागू किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि डिजिटल इंडिया से लोगों का सशक्तिकरण हुआ है, भ्रष्टाचार पर प्रभावशाली अंकुश लगा है और गरीब लोगों तक सेवाएँ पहुँचाने की व्यवस्था में सुधार हुआ है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट संदेश में कहा कि चार वर्ष पहले आज ही के दिन डिजिटल इंडिया की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य तकनीकी का इस्तेमाल और इसे लोगों के लिए सहज उपलब्ध कराना था। कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने आज नई दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की। यह बैठक लोकसभा चुनाव में पार्टी की हार के बाद अध्यक्ष पद से हटने के राहुल गांधी के फैसले की पृष्ठभूमि में हुई। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मीडिया को बताया कि कांग्रेस अध्यक्ष साथ उनकी विस्तृत चर्चा हुई है। उन्होंने आशा व्यक्त की कि राहुल गांधी कोई सकारात्मक फैसला लेंगे। गहलोत ने कहा कि बैठक अच्छी रही और पार्टी कार्यकर्ताओं की भावनाओं से उन्हें अवगत कराया गया।
सरकार ने दूरदर्शन समाचार की गुणवत्ता को सुधारने के लिए कई प्रयास किए हैं। राज्यसभा में एक प्रश्न के उत्तर में सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि हाई डेफिनेशन सिग्नल्स के प्रवाह के लिए प्रसार भारती ने सत्रह नई digital satellite news gathering DSNG van किराए पर ली हैं। उन्होंने कहा कि प्रसार भारती ने नवीन टेक्नोलॉजी के साथ पिछले वर्ष नौ ऐसी वैन खरीदी थी। सूचना और प्रसारण मंत्री ने कहा कि डीएसएनजी वैन के ज़रिए सजीव प्रसारण की गुणवत्ता में सुधार हुआ है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने डॉक्टरों से लोगों, विशेषकर युवाओं से आलसी जीवन शैली और अस्वास्थ्यकर खानपान की आदतों के खतरों के प्रति जागरूक करने में सक्रिय भूमिका निभाने का आह्वान किया है। वे डॉक्टर दिवस पर उनसे मिलने आए दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन के प्रतिनिधिमंडल से बातचीत कर रहे थे। इस दौरान उपराष्ट्रपति ने चिकित्सक समुदाय से सहानुभूति और करुणा की भावना के साथ लोगों की सेवा करने का आग्रह किया। गौरतलब है कि डॉक्टर विधान चंद्र राय की स्मृति में पूरे देश में उनके जन्मदिन को डॉक्टर्स डे के रूप में मनाया जाता है। इस अवसर पर प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री तुलसीराम सिलावट ने भोपाल में शासकीय जयप्रकाश अस्पताल पहुंचकर चिकित्सकों को बधाई और शुभकामनाएँ दी। उन्होंने डॉक्टर राय के चिकित्सा और समाज सेवा के क्षेत्र में योगदान का स्मरण भी किया। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। अब आप प्रसार भारती के आधिकारिक app news on A I R पर भी समाचार लाइव सुन सकते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आज से कई नियमों में बदलाव लागू हो गए हैं। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए एनईएफटी और आरटीजीएस शुल्क खत्म होने से जहाँ लोगों को राहत मिली है तो वहीं पीपीएफ, सुकन्या योजना, नेशनल सेविंग स्कीम के तहत निवेश की योजनाओं के ब्याज में कटौती से लोगों को थोड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। प्रदेश में अचल संपत्तियों जैसे भूखंड, भवन, कृषि भूमि, प्रकोष्ठ, आवासीय, औद्योगिक संपत्तियों के बाज़ार मूल्य की दरों में 20 प्रतिशत की कमी का फैसला आज से लागू हो गया है। नई गाइडलाइन दरों में कमी से रियल एस्टेट व्यापार में तेज़ी आने की संभावना है। प्रदेश में मुख्यमंत्री जन कल्याण नया सवेरा संबल योजना के तहत पात्र श्रमिकों के सत्यापन का काम आज से शुरू हुआ। पंद्रह जुलाई तक यह अभियान चलाया जाएगा। इसके तहत वास्तविक पात्र निर्माण श्रमिकों को लाभ दिलाना है। उल्लेखनीय है कि संबल योजना तथा मध्य प्रदेश भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण मंडल के अंतर्गत आने वाले श्रमिकों के पंजीयन में कुछ अपात्र लोगों के योजना का लाभ लेने की शिकायतें मिली थी, जिसके बाद जाँच के निर्देश दिए गए हैं। अशोकनगर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि ज़िले में भी घर घर जाकर श्रमिकों का सत्यापन किया जाएगा।
जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा की उपस्थिति में आज भोपाल में मंत्रालय के समक्ष राष्ट्रगीत वंदे मातरम और राष्ट्रगान जन गण मन का सामूहिक गायन हुआ। इससे पहले पुलिस बैंड के साथ शौर्य स्मारक से मंत्रालय की ओर मार्च भी निकाला गया। मार्च में बड़ी संख्या में जन सामान्य ने भाग लिया। पुलिस बैंड ने इस दौरान देशभक्ति गीतों की धुनें प्रस्तुत की। सतना, गुना, भिंड, मुरैना, श्योपुर, शहडोल, अनूपपुर, नरसिंहपुर, जबलपुर, ग्वालियर, खंडवा, खरगोन, विदिशा, रायसेन सहित विभिन्न जिलों में आज राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान का सामूहिक गायन हुआ। शिवपुरी ज़िले के पिछोर थाना क्षेत्र में पीतल निकालने के लालच में लाए गए एक पुराने बम में विस्फोट होने से तीन लोगों की मौत हो गई। आकाशवाणी संवाददाता ने बताया है कि हिम्मतपुर चौकी अंतर्गत मसूदा गाँव के रहने वाले ग्रामीण श्याम जाटव अपने घर के पास स्थित सेना के फ़ील्ड फायरिंग रेंज से कल एक चला हुआ पुराना बम उठा लाया था। आज इस बम में पीतल निकालने के दौरान अचानक विस्फोट हो गया। इस विस्फोट से श्याम जाटव सहित उनकी पुत्री सुखदेवी और दो वर्षीय नातिन की मौत हो गई। उमरिया कलेक्टर ने कृषि विभाग के अधिकारियों को खरीफ सीज़न में बीज, खाद का पर्याप्त भंडारण सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही बाज़ार में बिकने वाले बीज, खाद का सैंपल लेकर नियमित जाँच कराने के साथ ही अमानक पाए जाने पर संबंधित के विरुद्ध एफआईआर कराने का आदेश दिया है। प्रदेश में मानसून धीरे धीरे रफ्तार पकड़ने लगा है। पिछले 24 घंटों के दौरान जबलपुर संभाग के जिलों में अधिकांश स्थानों पर, इंदौर संभाग के जिलों में अनेक स्थानों पर, भोपाल, ग्वालियर और उज्जैन संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर वर्षा हुई। बुरहानपुर ज़िले में दो दिन से जारी बारिश के कारण नदी नालों में अचानक भारी मात्रा में पानी भर गया है। इसके अलावा रायसेन, रतलाम, सीहोर, नीमच, खरगोन और बड़वानी ज़िले समेत पूर्वी मध्य प्रदेश के भी कई हिस्सों में तेज बारिश दर्ज हुई। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बनने के चलते अगले दो दिन में प्रदेश के धार, इंदौर, खंडवा, खरगोन, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी और बुरहानपुर में कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने की आशंका है। भोपाल, हरदा, रायसेन, राजगढ़, विदिशा, सीहोर जिलों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ अनेक स्थानों पर बारिश होने का अनुमान है। सतना से हमारे संवाददाता ने बताया है कि आज दोपहर में हुई बारिश से लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। देश में जल संरक्षण के प्रति जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से जल शक्ति अभियान आज से शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, डिजिटल इंडिया से भ्रष्टाचार कम हुआ। आज से कई नियम बदले, प्रदेश में अचल संपत्ति के बाज़ार मूल्य में 20 प्रतिशत की कमी का फैसला भी लागू। मुख्यमंत्री जन कल्याण नया सवेरा योजना के पात्र श्रमिकों के सत्यापन का अभियान सभी जिलों में शुरू। और मौसम विभाग ने इंदौर, धार, खंडवा, खरगोन सहित कई जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का यह बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।